Hello everyone, once again welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में शेयर करूंगी कि कौन-कौन से फूलों वाले पौधे जिन्हें बरसात जुलाई में बल्ब या बीज से आप आसानी से ग्रो कर सकते हैं। पीछे जी तेज़ तापमान के कारण बहुत से पौधे भी खराब हुए। अभी सही समय है एक बार फिर से अपने गार्डन को हरा भरा करने के लिए एक नई शुरुआत करने का सुनहरी मौका, ताकि आप फ्री में अपने पौधों को बीज या बल्ब से, इवन कटिंग से भी आप इस समय बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इस समय जो भी आप बीज बोते हैं वो आसानी से ग्रो भी हो जाते हैं और देखते ही देखते आप फ्री में एक नया गार्डन खड़ा कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, अगर आप फ्री ऑफ कॉस्ट गार्डनिंग करना चाहते हैं तो बीज की कलेक्शन ज़रूर किया करें। वैसे तो बीज या बल्ब आप मार्केट या ऑनलाइन से आसानी से ले सकते हैं, लेकिन जो बीज हम खुद के सेव करते हैं, उनकी कलेक्शन करते हैं, उनकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। समटाइम जो बीज हम ऑनलाइन या फिर मार्केट से लेकर आते हैं उनकी क्वालिटी और क्वांटिटी बहुत ज़्यादा पुअर होती है। सो अपने बीजों की कलेक्शन किया करें अपने नियरेस्ट पार्क में, या फिर जो भी हम सीजनल plants या परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट लगाते हैं उनमें स्प्रिंग सीज़न में, रेनी सीज़न में या फिर आफ्टर फ्लावरिंग बहुत सारे उनमें बीज बनते हैं। आप बीजों को इकट्ठा करें, उन्हें सेव करें। जैसे कि अब समय आ चुका है अपने बीज को ग्रो करके आप नए नए पौधे इस टाइम पर फ्री में बना सकते हैं। फ्रेंड्स, बीज ग्रो करने के लिए मैं आपको पॉटिंग मिक्स भी यहाँ पर शेयर कर देती हूँ। आप मिट्टी जो है वो एक भाग ले सकते हैं। मिट्टी को सोलराइज ज़रूर कर लीजिए क्योंकि बरसात का समय है, मिट्टी जो है वो ऑल द टाइम गीली रहती है, इसमें इसमें फंगस लगने का डर रहता है। एक भाग आप इसमें कोकोपीट जो है वो भी आप डाल सकते हैं। अगर कोकोपीट नहीं है उसे आप स्किप भी कर सकते हैं, उसकी जगह बालू का प्रयोग जो है वो भी कर सकते हैं। और इसके अलावा आप इसमें एक भाग वर्मी कंपोस्ट भी डाल सकते हैं। और मिट्टी को फंगस फ्री बनाने के लिए आप साफ फंजीसाइड एक से दो चम्मच भी डाल सकते हैं। और अगर आपके पास साफ फंजीसाइड नहीं है तो इसकी जगह आप हल्दी का प्रयोग जो है वो भी कर सकते हैं। अच्छे से अपने पॉटिंग मिक्स को मिक्स कर दीजिए और जिस भी पॉट में या फिर सीडलिंग ट्रे में आप बीज ग्रो करना चाहते हैं उसमें अच्छे से मिट्टी जो है वो भर सकते हैं। फ्रेंड्स, इस समय बरसात में आप रेन लिली के पौधों को बीज या बल्ब दोनों से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। वैसे तो साल में दो बार इनके पौधों को आप रेडी कर सकते हैं, एक स्प्रिंग सीज़न में, एक रेनी सीज़न में, जैसे कि अभी। और चाहे तो तीस पैंतीस रुपये तक इनके पौधे भी आसानी से आप नर्सरी से लाकर अपने गार्डन में जो है वो ऐड कर सकते हैं। बहुत सारी वेराइटीज़ में ये पौधे आपको मिल जाएंगे जिसे आप सिक्स टू एट इंच के पॉट में लगा सकते हैं। नॉर्मली इनके पौधों को बल्ब से ग्रो किया जाता है क्योंकि बल्ब से इनके जो पौधे हैं बहुत ईजिली जो है वो रेडी हो जाते हैं। छः सात दिन में इन, इनमें जो है वो सप्राउटेड भी हो जाते हैं। इनके जो बल्ब होते हैं बहुत छोटे छोटे से होते हैं और ऑनलाइन आप बहुत आसानी से आप मिल जाएंगे। आप एक सीज़न इनके बल्ब को लाकर अपने गार्डन में ग्रो करें, फिर ये जो बल्ब होते हैं ये टाइम टू टाइम बहुत ज़्यादा जो है वो मल्टीप्लाई होते रहते हैं। इनके बल्ब को ग्रो करने के लिए आप इनका जो क्रोन एरिया है उसे थोड़ा सा मिट्टी में दबा दीजिए और जो पॉइंटेड एरिया होता है जहाँ से सप्रोटेड होते हैं उसे आप मिट्टी में थोड़ा सा ओपन में आप रख दीजिए। थोड़ी सी मिट्टी ऊपर से डालकर आप इसे थोड़ा एक दिन या दो दिन के लिए शेडी एरिया में रख दीजिए। बहुत ही आसानी से छः या सात दिन में इसके पौधे जो हैं वो रेडी हो जाते हैं।
फ्रेंड्स, मधुकामिनी एक परमानेंट फूलों वाला पौधा होता है जिसमें सफ़ेद रंग के फूल आते हैं और उनके फूलों में भीनी भीनी सी खुशबू भी रहती है। इन पौधों के ऊपर टाइम टू टाइम बहुत सारे बीज जो है वो बनते रहते हैं। पहले ये जो बीज होते हैं वो ग्रीन कलर के होते हैं, बाद में जब इनके बीज पक जाते हैं तो उनका जो आउटर शेल होता है वो ऑरेंज कलर का होता है, जिसके अंदर रहते हैं छोटे छोटे मटर के दानों के समान छोटे छोटे बीज। बीज ग्रो करने के लिए आप चाहें तो बीज को पूरी रात जो है वो भिगो भी सकते हैं। बीज ग्रो करने के लिए किसी भी पॉट में मिट्टी डालें, मिट्टी को मॉइस्ट कर दीजिए और थोड़े थोड़े गैप में आप इनके बीज को दबा दीजिए, ज़्यादा डीप नहीं दबाना है। थोड़े थोड़े गैप में जब बीज रख देंगे, ऊपर से मिट्टी की एक लेयर जो है वो आप बिछा देंगे ताकि हमारे जो बीज है वो ढक जाएँ। और बीज को ग्रो करने के लिए कोशिश करें इसे मॉर्निंग वाली धूप वाली जगह पर या ब्राइट लाइट वाली जगह पर जो है वो रख दीजिए, क्योंकि इनके बीज को ग्रो होने के लिए अच्छी खासी लाइट की ज़रूरत होती है। और एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें, मिट्टी हमेशा इनकी मॉइस्ट रखें, लेकिन अगर आपकी सिटीज़ में बहुत तेज़ बारिश हो रही है तो बारिश के लगातार बारिशों के पानी से आप अपने बीजों को ज़रूर बचा कर रखें और नेमिंग करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जिस फूलों वाले पौधे को आप बहुत आसानी से बीज द्वारा ग्रो कर सकते हैं वो है हमारा गोरी चोरी फ्लावरिंग प्लांट, जिसे येलो बेल टिकोमा भी कहा जाता है। ये टिकोमा की देसी वाली वेराइटी होती है। इन पौधों के ऊपर भी टाइम टू टाइम ना बीज बनते रहते हैं। आपने देखा होगा आपके सराउंडिंग एरिया में बहुत सारे ये पौधे जो हैं वो ग्रो किए जाते हैं, जिसमें पहले फलियाँ बनती हैं, जब फलियाँ पक जाती हैं तो उनके अंदर रहते हैं सफ़ेद रंग के छोटे छोटे टिकोमा के बीज। तो बीज बहुत आसानी से 10 से 15 दिन में जो है वो जर्मिनेट हो जाते हैं, लेकिन इसके लिए पेशेंस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत रहती है। और एक बात और है कि इनके बीज को ग्रो होने के लिए अच्छी खासी लाइट की ज़रूरत होती है। मॉर्निंग की धूप वाली जगह पर आप अपने पॉट को शिफ्ट कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप इन पौधों को अपने बीज के पॉट्स को अंधेरी वाली जगह पर रख देते हैं तो आपकी जर्मिनेशन जो है वो बिल्कुल फेल हो जाएगी, आपके बिल्कुल भी बीज जो है वो जर्मिनेट नहीं होंगे। और इसके अलावा मॉइस्चर जो है वो मिट्टी में हमेशा बना कर रखें। और अगर आपकी सिटीज़ में कंटिन्यूसली बारिश हो रही है तो कोशिश करें अपने पॉट को थोड़ा सा शेड में शिफ्ट कर दीजिए। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जिस फूलों वाले पौधे को आप इस समय बहुत आसानी से बीज द्वारा ग्रो कर सकते हैं वो है हमारा गलाडिया का फ्लावरिंग प्लांट। ये एक समर ग्रोइंग फ्लावरिंग प्लांट होता है जो नवंबर दिसंबर तक बहुत ही हैवी फ्लावरिंग करता है। इस समय भी आप इनके बीज को ग्रो करके नए नए पौधे फ्री में बना सकते हैं। इनके जो सूखे हुए फूल रहते हैं फ्रेंड्स, उन्हें आप किसी भी मिट्टी के ऊपर बिखेर देंगे तो बहुत ही आसानी से इनके जो बीज हैं विद इन वीक में जर्मिनेट हो जाते हैं। देखते देखते आपके पास फ्री के पौधे जो हैं वो बन जाते हैं। तो ये पौधे भी आप इस समय बहुत आसानी से बीज द्वारा ग्रो भी कर सकते हैं और नर्सरी में भी बहुत सस्ते दामों में बीस पच्चीस रुपये तक लाकर भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जिस पौधे के बीज आप इस समय बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं वो है हमारा पोल्का डॉट प्लांट। ये पौधे के जो बीज होते हैं वो ब्लैक कलर के होते हैं और बीज ग्रो होने में कम से कम सात से आठ दिन का समय जो है वो लग जाता है। बहुत सारी कलरफुल वेराइटीज़ में ये पौधे आपको नर्सरी में भी अवेलेबल हो जाते हैं। चाहे तो आप इनके सेपलिंग्स भी ला कर अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। पूरा साल ये आपके गार्डन में बने रहते हैं।
बहुत ही खूबसूरत कलरफुल वेराइटीज़ होती हैं आपके गार्डन में, बहुत ही सुंदर रंग भी भरते हैं। आप इन पौधों को कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। इन पौधों में इन्फेस्टेशन की प्रॉब्लम जो होती है वो कॉमन रहती है, ये लीफ कर्ल की प्रॉब्लम रहती है। इसके लिए आप टाइम टू टाइम इनमें नीम ऑयल का स्प्रे जो है वो कर सकते हैं। इन पौधों को ब्राइट लाइट काफ़ी अच्छे से चाहिए होती है। फ्रेंड्स नेक्स्ट है हमारा कॉस्मोस। कॉस्मोस भी समर का बेहद ही खूबसूरत और हैवी ब्लूमिंग करने वाला फ्लावरिंग प्लांट होता है। इसके जो बीज होते हैं वो तीन से चार दिन में जो है वो ग्रो हो जाते हैं। इवन कि अगर आप इनके सूखे हुए फूल भी किसी भी पॉट की मिट्टी के ऊपर डाल देंगे, बहुत ही आसानी से तीन से चार दिन में इनके जो बीज हैं वो जर्मिनेट भी हो जाते हैं। इनफैक्ट इनके जो बीज होते हैं वो जहाँ जहाँ अपने आप गिरते हैं वहीं से नए नए पौधे इसके उगते रहते हैं और सस्ते दामों में आप नर्सरी से लाकर भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। नवंबर दिसंबर तक इन पौधों पर बहुत ही हैवी ब्लूमिंग होती है। फ्रेंड्स नेक्स्ट है जीनिया। जीनिया की भी बहुत सारी वेराइटीज़ होती हैं। इनके बीज को ग्रो करने के लिए आप इन्हें ब्राइट लाइट वाली जगह पर रखकर ग्रो करें और अगर आप इनको अंधेरी वाली जगह पर रख देते हैं तो इनकी जो सीडलिंग है वो लेगी लेगी सी हो जाती है। आप चाहें तो सस्ते दामों में नर्सरी से भी इनके पौधे लाकर अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। नवंबर दिसंबर तक ये पौधे बहुत ही हैवी ब्लूमिंग करते रहते हैं। आप चाहें तो इनके सूखे हुए फूलों को सेव भी कर सकते हैं ताकि नेक्स्ट सीज़न में आप फ्री में दोबारा से इनको बीज से ग्रो करके इनके नए नए पौधे भी फ्री में बना सकते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट है हमारा समर पिटूनिया। इस पौधे के ऊपर एक साथ बहुत सारी कलियाँ बनती हैं और इन पौधों को भी आप इस समय बीज से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इनके जो बीज होते हैं फ्रेंड्स वो बहुत ही छोटे-छोटे और बहुत ही बारीक बीज होते हैं। इनके बीज को ग्रो करने के लिए आप सिंपली इनके बीज को मिट्टी के ऊपर बिखेर दें। बीज को बड़ा ज़्यादा डीप मिट्टी में नहीं दबाना है और ना ही मिट्टी की मिट्टी की लेयर इन बीज के ऊपर बिछानी है। और बीज को ग्रो करने के लिए अच्छी खासी लाइट की ज़्यादा ज़रूरत रहती है। सो इन्हें आप ब्राइट लाइट वाली जगह पर रख कर ग्रो करें। सात से आठ दिन में इनकी जो जर्मिनेशन है वो हो जाती है। और ये जो पौधे होते हैं फ्रेंड्स, इन इन पौधों को कटिंग से ग्रो करना भी बहुत ज़्यादा इजी रहता है। फ्रेंड्स नेक्स्ट जिस फूलों वाले पौधे को आप इस समय बहुत आसानी से बीज द्वारा ग्रो कर सकते हैं वो है मॉर्निंग ग्लोरी का फ्लावरिंग प्लांट। बहुत सारी इसकी कलरफुल वेराइटीज़ होती हैं और इसके फूल काफ़ी खूबसूरत होते हैं। ये भी एक बेलनुमा फ्लावरिंग प्लांट होता है। इसकी बेल बहुत ही तेज़ी से फैलती है और इनके बीज को ग्रो करना बहुत ही ज़्यादा इजी रहता है। इनके जो बीज होते हैं वो ब्लैक कलर के होते हैं। आफ्टर फ्लावरिंग इसमें टाइम टू टाइम बहुत सारे बीज बनते रहते हैं। तो मैं अपने गार्डन से ही इनके जो बीज है वो सेव कर लेती हूँ, या फिर इनके जो बीज होते हैं फ्रेंड्स जहाँ जहाँ गिरते हैं वहीं से इनके जो पौधे हैं वो अपने आप ही पनपते रहते हैं। इनके जो बीज होते हैं वो तीन से चार दिन में जर्मिनेट जो है वो हो जाते हैं। बहुत ही खूबसूरत ये फ्लावरिंग वाइन होती है फ्रेंड्स। इस पौधे को आप इस समय बीज से भी आसानी से ग्रो कर सकते हैं या फिर नर्सरी से बहुत सस्ते दामों में लाकर भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं।
फ्रेंड्स ये देखिए, ये है मीराबिल्स जिसे संध्या मालती कहा जाता है। ये एक परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट होता है जो 12 महीने बहुत ही हैवी ब्लूमिंग करता है। कटिंग से भी आसानी से ये पौधे ग्रो हो जाते हैं
और इनके ऊपर भी टाइम टू टाइम बहुत सारे ब्लैक कलर के बीज बनते हैं और जहाँ जहाँ इनके बीज गिरते हैं वहीं से इनके नए नए पौधे अपने आप भी ग्रो हो जाते हैं। और इनके जो बीज होते हैं वो ब्लैक कलर के मटर के दानों के समान होते हैं। किसी भी मॉइस्ट मिट्टी के ऊपर अगर आप इनके बीज को डाल देंगे बहुत ही आसानी से इनके जो बीज हैं वो आठ से दस दिन में जो है वो जर्मिनेट हो जाते हैं। बीज को ग्रो करने के लिए मिट्टी को मॉइस्ट रखें और इनके जिस भी पॉट में आप बीज को ग्रो करें तो कोशिश करें उनको आप थोड़ा सा ब्राइट लाइट वाली जगह पर रखें। ये देखिए जो मैंने बीज इस वाले पॉट में डाले थे, ये देखिए मुझे दो पौधे जो हैं वो फ्री में मिल गए हैं। तो आप भी इस समय इन पौधों को बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। कनेर जिसे ओलियंडर फ्लावरिंग प्लांट कहा जाता है, ये भी बहुत ही खूबसूरत एक परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट होता है। इसकी बहुत सारी वेराइटीज़ होती है, हाइब्रिड और देसी दोनों ही वेराइटीज़ को हम इस टाइम पर बीज से बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, हाइब्रिड वैरायटी के सीड्स और देसी कनेर पौधे के जो सीड्स होते हैं फ्रेंड्स, इनमें काफ़ी डिफरेंस जो है वो रहते हैं। स्क्रीन पर जो आप देख रहे हैं ये हाइब्रिड वैरायटी के सीड्स हैं जो देखने में काफ़ी रुएदार होते हैं। जिस तरह से हमारे गजेनिया प्लांट के सीड्स होते हैं काफ़ी हल्के होते हैं, थोड़ी सी हवा चलने से भी ये उड़ से जाते हैं। इसलिए इनको ग्रो करने से पहले मट्टी को जो है वो आप नम ज़रूर कर लें और इसको हल्के हल्के हाथों से दबाते चले जाएँ ताकि मट्टी के साथ ये इनके बीज जो है वो टच होने चाहिए। और इनके सारे बीज आप इनको फैलाने के बाद एज इट इज़ इनके ऊपर सॉइल डाल के वाटरिंग करके आप इनको शेडी एरिया में रख दीजिए। और फ्रेंड्स, ये जो बीज होते हैं इनकी जर्मिनेशन में थोड़ा टाइम ज़रूर लगता है, क्योंकि जब इनके बीज जो जर्मिनेशन स्टार्ट हो जाए तब आप इनके पौधों को फुली सन में रखकर इनको ग्रो कर सकते हैं। इसके अलावा जो देसी वाली वेराइटी के सीड्स होते हैं फ्रेंड्स, वो उनमें थोड़ा सा डिफरेंस रहता है, वो काफ़ी बड़े साइज़ के होते हैं और कड़क से होते हैं फ्रेंड्स। उनको ग्रो करने से पहले उनको कम से कम पाँच से छः दिन जो है उनको भिगोना पड़ता है और जब उनका जो शेल है वो थोड़ा सॉफ्ट हो जाता है, उनके शेल्स के अंदर से उनके बीज को निकाला जाता है। बीज को निकालने के बाद उनको मट्टी में डालकर उनको ग्रो किया जाता है।
फ्रेंड्स, ये देखिए, ये है फुटबॉल लिली। ये भी एक बेहद ही खूबसूरत परमानेंट bulbiestfloweringplant होता है जिसे बल्ब से ग्रो किया जाता है। मैंने इसके बल्ब जो थे वो स्प्रिंग सीज़न में लगाए थे और अब रेनी सीज़न चल रहा है तो इसमें बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग हो रही है, बहुत ही खूबसूरत इसका फूल होता है, बहुत यूनिक। और साल में एक बार इसका जो फूल है वो खिलता है, स्पेशली रेनी सीज़न में। आप इनके नए नए पौधे इस समय बल्ब से ग्रो करके भी बना सकते हैं या फिर नर्सरी से बने बनाए इसके फ्लावरिंग प्लांट लाकर भी अपने गार्डन में लगा सकते हैं। इसके जो बल्ब हैं सात से आठ दिन में जो है वो जर्मिनेट हो जाते हैं। इनके जो बल्ब होते हैं वो छोटे छोटे प्याज के समान होते हैं। इन इनके जो बल्ब का जो फ्लैट एरिया होता है उसे मिट्टी में दबाना होता है, जो थोड़ा सा पॉइंटेड एरिया होता है उसे मिट्टी के ऊपर रखना होता है। और कोशिश करें इसे थोड़ा सा शेडी एरिया में रख कर ग्रो ग्रो करें। पानी का ज़रूर ध्यान रखें क्योंकि ओवर वाटरिंग की वजह से हमारे जो बल्ब है वो रॉट हो जाते हैं और इनके जो बल्ब हैं वो टाइम टू टाइम बहुत ज़्यादा मल्टीप्लाई होते रहते हैं। इस समय अगर आप इनके पौधों को बल्ब से ग्रो करते हैं तो हो सकता है फ्लावरिंग के लिए आपको नेक्स्ट ईयर का इंतज़ार करना पड़े। फ्रेंड्स, ये देखिए, ये है रजनीगंधा। रजनीगंधा भी एक परमानेंट bulbiestfloweringplant होता है जिसके बल्ब आप साल में दो बार ग्रो कर सकते हैं, एक स्प्रिंग सीजन में और एक बार रेनी सीजन में। अगर आपने ग्रो नहीं करे हैं तो अभी सही समय है, इनके पौधों को आप बल्ब द्वारा इस समय जो है वो ग्रो कर सकते हैं। इसमें सफ़ेद रंग के फूल आते हैं, बहुत सारी इसकी वेराइटीज़ होती है, सिंगल पेटल, डबल पेटल। और इसके फूलों में
भीनी भीनी सी खुशबू भी रहती है। बहुत ही खूबसूरत ये फ्लावरिंग प्लांट होता है। इसके जो फूल होते हैं वो लंबे समय तक अपने पौधों पर बने रहते हैं और एक बार अगर आप इनके पौधों को बल्ब से ग्रो कर लेते हैं तो इनके जो बल्ब हैं वो टाइम टू टाइम बहुत ज़्यादा मल्टीप्लाई होते रहते हैं। जब भी ग्रो करें आप इनके पौधों को थोड़ा सा मॉर्निंग वाली धूप वाली जगह पर रखें। वाटरिंग का ज़रूर ध्यान रखें क्योंकि ओवर वाटरिंग से इनके जो पौधे हैं बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जिस फूलों वाले पौधे को आप इस समय बीज द्वारा बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं वो है लेंटेना फ्लावरिंग प्लांट। और इन पौधों के ऊपर भी टाइम टू टाइम बहुत सारे बीज बनते रहते हैं। आपने अक्सर देखा होगा लेंटेना फ्लावरिंग प्लांट के ऊपर ब्लैक कलर के सीड्स होते हैं जो देखने में काली मिर्च के समान होते हैं और जहाँ जहाँ इनके बीज गिरते रहते हैं वहीं से इनके नए नए पौधे अपने आप उगते रहते हैं। या अगर आपके भी पौधों के ऊपर इनके बीज बने हुए हैं तो आप इस समय इनके बीज किसी भी मॉइस्ट मिट्टी के ऊपर बिखेर देंगे, बहुत ही आसानी से विद इन वीक में इनकी जो बीज हैं वो जर्मिनेट हो जाते हैं और ये पौधे झाड़ की तरह जो वो ग्रो होते चले जाते हैं। पूरा साल ये पौधे बहुत ही हैवी ब्लूमिंग करते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जिस फूलों वाले पौधे को आप इस इस समय बीज द्वारा बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं वो है हमारा मैरीगोल्ड। मैरीगोल्ड का अब सही समय आ गया हुआ है, जुलाई अगस्त में आप इनको बीज से ग्रो कर सकते हैं। अगर आपके पास बीज हैं नहीं तो आप सूखे हुए फूल भी किसी मिट्टी में या किसी भी सीडलिंग ट्रे में थोड़ी सी मॉइस्ट मिट्टी डालकर इनको अगर इनके बीज को रख भी देंगे तो तीन से चार दिन में इनके जो नए नए पौधे आपको फ्री में मिल सकते हैं। और ये जो पौधे होते हैं फ्रेंड्स वो विंटर में बहुत ही हैवी ब्लूमिंग करते हैं और कटिंग से भी आप इनके नए नए पौधे जो हैं वो फ्री में बना सकते हैं। तो ये पौधे आप इस समय बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जिस फूलों वाले पौधे को आप इस समय बीज द्वारा बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं वो है अपराजिता। ये एक परमानेंट फ्लावरिंग वाइन होती है, इसकी बहुत सारी वेराइटीज़ होती हैं। इनको भी बीज से ग्रो करना बहुत ज़्यादा ईजी रहता है। तो इन पौधों के ऊपर ना इस समय फलियाँ भी बन जाती हैं। फलियाँ जब पक जाती हैं तो उनके अंदर छोटे छोटे बीज भी रहते हैं, तो आप नए नए पौधे भी इस समय इनके फ्री के बना सकते हैं। ये देखिए मेरे पास भी कुछ बीज जो थे वो रखे हुए थे जिसे मैं इस वाले पॉट में डाल दूँगी। चार से पाँच दिन में इनके जो बीज हैं वो जर्मिनेट हो जाते हैं। और इस वाले पॉट में देखिए शायद अपने आप ही बीज एक गिरा था और ये देखिए एक नन्ना सा एक पौधा जो है वो उग गया है। ये एक फ्लावरिंग वाइन होती है जिसे आप डिफरेंट डिफरेंट वेज में स्टाइल भी कर सकते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जिस फूलों वाले पौधे को आप इस समय बीज से बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं वो है हमारा क्रैनबेरी हिबिस्कस प्लांट। ये भी बेहद ही खूबसूरत एक परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट होता है जिसको इस समय बीज से भी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इवन कि इनको आप कटिंग से भी आसानी से ग्रो कर सकते हैं अगर आपके पास इनके मदर प्लांट रखे हुए हैं। बीज से ग्रो करने के लिए आप इनके बीज को आ, मिट्टी के ऊपर डाल दीजिए, किसी भी मॉइस्ट वेल्डन मिट्टी के ऊपर डाल दीजिए। बहुत आसानी से सात से आठ दिन में इनके जो बीज हैं वो जर्मिनेट हो जाते हैं। देखते ही देखते आपके पास बहुत ही सुंदर सुंदर फ्री के पौधे जो हैं वो आपको मिल जाते हैं। कटिंग भी इसकी आसानी से ग्रो हो जाती है। ध्यान रहे इस पौधे के साथ छोटे छोटे कांटे भी रहते हैं, सो इसके साथ वर्क करते हुए कोशिश करें ग्लव्स का इस्तेमाल आप ज़रूर करें।
फ्रेंड्स, नेक्स्ट जिस फूलों वाले पौधे को आप इस समय बीज से आसानी से ग्रो कर सकते हैं वो है बालसम, जिसे इम्पेशंस कहा जाता है। इन पौधों को साल में दो बार ग्रो किया जाता है, एक स्प्रिंग सीजन में, एक रेनी सीजन में। जैसे कि अभी बारिशें हो रही हैं तो आप इन पौधों को बीज से भी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसके अलावा इन पौधों की कटिंग भी बहुत आसानी से जो वो ग्रो हो जाती है। इनकी सीडलिंग को कोशिश करें ब्राइट लाइट वाली जगह पर रख कर करें, ग्रो करें। अंधेरी वाली जगह पर इनकी जो सीडलिंग है वो लेगी सी हो जाती है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट है कोलियस। कोलियस भी बेहद ही खूबसूरत एक परमानेंट ऑर्नामेंटल प्लांट होता है, जिसे कटिंग और बीज दोनों से आप बहुत आसानी से ग्रो भी कर सकते हैं या फिर बने बनाए पौधे या सैपलिंग्स लाकर अपने गार्डन में ऐड भी कर सकते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट है गोम्फेना। गोम्फेना भी आप बीज द्वारा जो है बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। साथ ही साथ सिलोसिया की बहुत सारी वेराइटीज़ होती है। इन पौधों को सिर्फ एक बार अपने गार्डन में ऐड करना होता है, फिर जहाँ जहाँ इन पौधों के बीज गिरते हैं वहीं से इनके नए नए पौधे अपने आप ही गार्डन में ग्रो होते रहते हैं। आज की इस वीडियो में मैंने आपसे बहुत से ऐसे फूलों वाले पौधे शेयर करे हैं जिन्हें आप बरसात में बहुत आसानी से बीज और बल्ब दोनों से ग्रो करके फ्री के पौधे जो है वो गार्डन में बना सकते हैं। आई होप आज की वीडियो आप सबके लिए यूज़फुल रही होगी। वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो please do like, share, comment and subscribe my channel. Thank you friends, stay blessed and bye bye.